प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज का हमारा पाठ है अशुद्धि शोधन, जो कि हमारी व्याकरण की पुस्तिका में पाठ नंबर तेरह के नाम से है। तो आज हम इस पाठ की पुनरावृत्ति करने जा रहे हैं। जैसा कि हमने इस पाठ में पढ़ा था, हमारे लेखन में, हमारे शब्दों में और हमारे वाक्यों में कई प्रकार की अशुद्धियाँ हो जाती हैं। तो हमने यह जाना कि वाक्य में अशुद्धियाँ दो प्रकार की होती हैं। पहली शब्द स्तर पर, जब हमारी वर्तनी में अशुद्धि होती है, और दूसरी वाक्य स्तर पर, जब हम वाक्य रचना संबंधी अशुद्धियाँ करते हैं। तो अशुद्धि शोधन की परिभाषा है, व्याकरण के नियमों के अनुसार शब्दों और वाक्यों को शुद्ध करना अशुद्धि शोधन कहलाता है। शब्द संबंधी कुछ अशुद्धियाँ इस प्रकार हैं। हमारे समक्ष कुछ शुद्ध शब्द तथा कुछ अशुद्ध शब्द दिए गए हैं। यहाँ पे कुछ शुद्ध रूप तथा कुछ अशुद्ध रूप दिए गए हैं, जो ज़्यादातर हमसे अनचाहे तरीके से हो जाते हैं। मधुर, झोपड़ी, आशीर्वाद, राष्ट्रीय दुर्घटना, प्रकाश, शक्ति, ये इन शब्दों के शुद्ध रूप हैं तथा यह गलत किए गए इन शब्दों के अशुद्ध रूप हैं। अब हम जानेंगे कुछ अशुद्ध वाक्य व उनके शुद्ध रूप। मैदान में बच्चे खेल रहा है। यहाँ वाक्य में वचन संबंधी व क्रिया संबंधी अशुद्धि है। इसका सही उत्तर है, मैदान में बच्चे खेल रहे हैं। मैं बहुत सारे खिलौने दिलाओ। यहाँ सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है। मुझे बहुत सारे खिलौने दिलाओ। चोर गाँव छुप गया। शुद्ध वाक्य है, चोर गाँव में छुप गया। मेरे माताजी आए हैं। शुद्ध वाक्य, मेरी माताजी आई हैं। मैं पढ़ाई किया। शुद्ध वाक्य है, मैंने पढ़ाई की। तो यह थी कुछ वाक्य संबंधी अशुद्धियाँ तथा कुछ शब्द संबंधी अशुद्धियाँ जो हम गलती कर देते हैं।